Hello guys, very good evening. Uh, sorry. Hello guys, very uh, good morning. I Hina welcome you all in Agriculture Adda 24/7. Actually uh, ये मॉर्निंग इवनिंग बोलते बोलते ना इवनिंग की आदत हो गई है। ओके, तो गाइस जैसा कि आप लोग को पता है कि uh, आप लोग की IBPS AFO वाली क्लासेस चल रही हैं, जिसमें मैं आप लोगों की Plant Pathology की क्लास लेती हूँ। तो आज भी मैं आप लोगों के लिए काफ़ी सारे अच्छे अच्छे ऑब्जेक्टिव्स लेके आई हूँ Plant Pathology के। तो आज हम सॉल्व करेंगे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट Plant Pathology के questions. Okay guys, very good morning Dheeraj. तो गाइस विदाउट डिले हम लोग अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग agriculture adda को ज़रूर से आप लोग डाउनलोड कर दीजिए आपको और सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब पे। ओके, ताकि जितने भी नोटिफिकेशंस हैं वो आप लोग को जल्दी से जल्दी मिल पाए। जैसे कि कल राजस्थान जेईटी का आपका आ, ये एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, तो वो कल आपको पुष्कर सर ने सेशन लेके बता दिया था गाइस। तो ऐसे ही जो भी नोटिफिकेशन आप लोग का आएगा सबसे पहले इन्फॉर्मेशन ताकि आपको मिल सके, इसलिए आप लोग agriculture adda को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो चलो हम लोग अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं गाइस। ये तो पहले से ही खुल गए आज। हाँ, तो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, whip smut is related to which crop. Whip smut जो है ये कौन सी क्रॉप में होता है, जल्दी से बताइए गाइस। मैंगो में होगा, शुगर केन में होगा, जैकफ्रूट में होगा या फिर मस्टर्ड में होगा। Very good morning Pinky, Bhanu and Shashi, very good morning to all. Very good morning Akash, Tausif and और कौन है, पवित्रा। चलो गाइस फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा यहाँ पर। Very good morning Tanuja. तो गाइस फटाफट से आंसर कीजिए, विप स्मट जो डिजीज है वो कौन सी क्रॉप से रिलेटेड है गाइस, फटाफट से बताइए। शुगर केन से होगी, मैंगो से होगी या फिर आपकी किससे होगी, जल्दी से बताइए गाइस क्या आंसर होगा यहाँ पर। जल्दी से आंसर कीजिए गाइस, यहाँ पर आंसर आपका क्या होगा बताइए जल्दी से, जल्दी से आंसर कीजिए, यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा। तो जिन स्टूडेंट्स का आंसर शुगर केन है उनका आंसर बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका जो आंसर होगा guys that will be sugar cane, क्योंकि जो आपकी विप स्मट डिजीज होती है ये ना तो मैंगो में होती है, ना जैकफ्रूट में होगी, ना कि मस्टर्ड में होगी। ये डिजीज आपकी सिर्फ और सिर्फ शुगर केन में होती है, राइट। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए, bacterial canker disease caused in tomato by. Bacterial canker जो डिजीज है टमाटो में होती है, ये किसकी वजह से होती है, जल्दी से बताइए। क्लेवीबैक्टर की वजह से होगी, पाइपिथियम, फाइटोफोथोरा या फिर नन आंसर होगा। गाइस फटाफट से आंसर कीजिए। Very good morning Abhishek. Guys फटाफट से आंसर कीजिए और जितने स्टूडेंट्स देख रहे हैं सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर लिया कीजिए गाइस। और यार agriculture adda को जरूर से आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, शैजा कह रही है शुगर केन। अच्छा sugar cane, okay first question का आंसर दे रहे हो। सेकंड क्वेश्चन आ गया, आपका आंसर बिल्कुल सही है शुगर केन। सेकंड क्वेश्चन का आंसर दीजिए, बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर।
पवित्रा कह रही है ए आंसर होगा, शशि कह रहे हैं ए होगा, तनुजा कह रही है ए होगा, नहीं तनुजा कह रही पीथियम होगा। गाइस यहाँ पर जो आंसर होगा आपका वो होगा क्लेवीबैक्टर। क्लेवीबैक्टर आपका आंसर होगा। बैक्टीरियल कैंकर जो डिजीज होती है टमाटो में वो क्लेवीबैक्टर कॉज करता है, ना कि पीथियम करेगा ना कि फाइटोफथोरा करेगा। मैंने क्या बताया था, पीथियम और फाइटोफथोरा मेनली आपकी नर्सरी डिजीजेस कॉज करते हैं गाइस, जैसे डैम्पिंग ऑफ, राइट। तो बैक्टीरियल कैंकर जो है वो पीथियम या फाइटोफथोरा नहीं करेंगे, वो आपका क्लेवीबैक्टर करेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Bacteria tomato spotted wilt virus, tomato spotted wilt virus transmitted by, कौन ट्रांसमिट करता है? ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, मार्क कर लीजिए। Tomato spotted wilt virus transmitted by, जो टोमेटो स्पॉटेड विल्ट वायरस जो है वो किसके थ्रू ट्रांसमिट होता है गाइस? जल्दी से आंसर कीजिए। वेस्टर्न फ्लावर थ्रिप्स के थ्रू, चिली थ्रिप्स के थ्रू, बोथ या फिर नन ऑफ these answer होगा। गाइस यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, जल्दी से मार्क कीजिए, आंसर क्या होगा? अभिषेक चौधरी सेकंड का ए, ओके सेकंड का ए आंसर बिल्कुल सही है। हाँ जी, पीथियम जो है वो डैम्पिंग ऑफ ही कॉज करता है। जल्दी से आंसर कीजिए गाइस, यहाँ पर आंसर क्या होगा? टोमेटो स्पॉटेड विल्ट वायरस जो है वो कौन ट्रांसमिट करता है, जल्दी से बताइए। सी आंसर कर रहे हैं स्टूडेंट्स, तनुजा कह रही हैं सी होगा, पवित्रा भी सी कह रही हैं, शशि कह रहे हैं ए आंसर होगा, मोहित कह रहे हैं सी आंसर होगा, ओके, शैलजा कह रही है सी आंसर होगा, ओके। तो गाइस जिन स्टूडेंट्स का आंसर सी है उनका आंसर बिल्कुल बिल्कुल सही है। देखो वैसे इसमें मेनली अगर देखें तो कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लेता है कि थ्रिप्स करेंगे, एफिड्स करेंगे या कौन करेगा। तो यहाँ पर अगर आपका सिर्फ थ्रिप्स पूछा जाता है ना तो आपको थ्रिप्स पे आंसर कर देना। थ्रिप्स अगर सिर्फ पूछा हुआ है ऑप्शन में कि टोमेटो स्पॉटेड विल्ट वायरस जो है is transmitted by thrips, aphid या अलग अलग जो वेक्टर्स हैं वो दे रखे हैं, तो आप ओनली थ्रिप्स पे भी आंसर कर सकते हो। लेकिन अगर थ्रिप्स के लिए अलग अलग पूछा है, जैसे यहाँ पर मैंने पूछा है कि वेस्टर्न फ्लावर थ्रिप होगा या चिली थ्रिप होगा, तो दोनों आंसर होंगे आपके, क्योंकि कोई भी थ्रिप हो थ्रिप्स के थ्रू ये आपका ट्रांसमिट होता है। ठीक है गाइस, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Anthracnose disease in banana cause by, anthracnose disease जो है बनाना में कौन कॉज करेगा, फटाफट से बताइए। फ्यूजेरियम करेगा, एक्टिनोमाइसिटीज करेगा, कोलाटोट्राइकम म्यूसी करेगा या फिर ऑल ऑफ these answer होगा। गाइस क्या आंसर होगा, फटाफट से आंसर कीजिए। यहाँ पर आंसर क्या होगा, एंथ्रेक्नोज डिजीज जो है वो कौन कॉज करेगा, फ्यूजेरियम करेगा या फिर एक्टिनोमाइसिटीज करेंगे या फिर कोलाटोट्राइकम करेगा या फिर ऑल ऑफ these answer होगा। यहाँ पर आंसर क्या होगा गाइस, फटाफट से आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा फोर्थ क्वेश्चन में, क्या आंसर होगा यार, जल्दी से आंसर करो। आज एक्चुअली मैं टाइमर लगाना भूल गई हूँ and I am very sorry for that. मैं नेक्स्ट क्लास में टाइमर लगाना पक्का से याद रखूंगी। तो अभी आप लोग जल्दी से आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा। फोर का सी होगा मैम, शशि कह रहे हैं सी आंसर, शैलजा, तनुजा, धीरज सब सी कह रहे हैं। वेरी गुड गाइस, बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया है। कोलेटोट्राइकम म्यूसी जो है ये आपका करेक्ट आंसर है। एंथ्रेक्नोज डिजीज जो होती है बनाना में कोलेटोट्राइकम कॉज करता है। रचना भी सी आंसर करिए, मोहित भी सी आंसर करे, पिंकी भी सी आंसर करिए, बिल्कुल सही गाइस।
बिल्कुल सही आप लोगों ने आंसर किया। ओके चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Yellow rust of wheat cause by, yellow rust disease जो है वो वीट में कौन कॉज करता है, फटाफट से बताइए। पक्सीनिया स्ट्रीफॉर्मिस करेगा, पक्सीनिया ग्रामिनिस, राइजोक्टोनिया या फिर नन ऑफ these होगा। देखो पक्सीनिया की भी दो वेराइटी है, तो बताओ कौन सा कॉज करेगा, जल्दी से बताओ। आ, नहीं नहीं आज ही भूल गई हूँ, डेली तो लगाया रहता है, जल्दी से बताओ। दामिनी कह रही है सी आंसर होगा। कौन सा क्वेश्चन का आंसर बोल रहे हो, इसका या पहले वाले का? ओके ओके ठीक है ठीक है। तनुजा कह रही है बी आंसर होगा। ध्यान से देखो गाइस, ध्यान से देखो। शिवांश कह रहे हैं स्टीफॉर्मिस होगा। Okay, yellow rust of wheat cause by, yellow rust of wheat कौन कॉज करेगा, जल्दी से बताइए। पवित्रा कह रही है ए आंसर होगा, दामिनी भी ए कह रही है, शैलजा भी ए कह रही है, शशि भी ए कह रहे हैं, पिंकी सिन्हा भी ए कह रही है। वेरी गुड गाइस, जितने स्टूडेंट्स का आंसर है उनका आंसर बिल्कुल सही है, Puccinia striiformis. Okay, yellow rust disease जो है आपकी वीट में, ये आपका पक्सीनिया की कौन सी वैरायटी करती है, स्ट्रीफॉर्मिस करती है। ओके धीरज, दामिनी सबका आंसर बिल्कुल सही है, शशि का आंसर बिल्कुल सही है। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। Anthracnose leaf blight cause disease in, anthracnose जो लीफ ब्लाइट डिजीज है ये कौन कॉज करता है, ये सॉरी कौन सी क्रॉप में कॉज होती है बताओ। ब्रिंजल में होगी, बाजरा में होगी, कॉर्न में होगी या फिर पोटैटो में होगी? एक कौन सी क्रॉप में आपकी anthracnose leaf blight disease cause होती है, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा यहाँ पर। नैन्सी कह रही फाइव का ए होगा। Okay okay five, okay five question हो गया है भानु, नैन्सी, अब आप लोग सिक्स क्वेश्चन का आंसर कीजिए। ओके जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा गाइस। एंथ्रेक्नोज लीफ ब्लाइट ये डिजीज किस में होती है, कॉज डिजीज पहले आ गया एक्चुअली, डिजीज कॉज इन, ये कौन सी क्रॉप में होगी, ये डिजीज कौन सी क्रॉप में होगी, जल्दी से बताइए कौन सी क्रॉप में होगी ये डिजीज। शशि कह रहे हैं ब्रिंजल होगा, भानु कह रहे हैं brinjal brinjal brinjal. Okay guys ध्यान से देख लो मैं क्या पूछ रही हूँ। एंथ्रेक्नोज लीफ ब्लाइट पूछा है मैंने, leaf blight, anthracnose leaf blight पूछा है। आकाश गुज्जर कह रहे हैं ए आंसर होगा। ओके ओके गाइस यहाँ पर आंसर होगा आपका कॉर्न, ठीक है। लीफ ब्लाइट यार एंथ्रेक्नोज सब में होती है, मैंगो में होती है, बनाना में होती है, हर किसी में होती है, लेकिन हम यहाँ पर लीफ ब्लाइट की बात कर रहे हैं गाइस। ओके लीफ ब्लाइट की बात करें तो एंथ्रेक्नोज लीफ ब्लाइट जो है कॉर्न में होती है। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Ergot disease in pearl millet is cause in, ergot disease भी बाजरा में भी होती है और किस में होती है, जल्दी से बताओ। आ, ये मिलेट में भी होती है, तो ये बताओ कि एर्गोट डिजीज जो आपकी पर्ल मिलेट में होती है किसकी वजह से होती है, जल्दी से बताओ गाइस क्या आंसर होगा, जल्दी से बताओ। यार एंथ्रेक्नोज लीफ ब्लाइट पूछा था मैंने, एंथ्रेक्नोज सब में डिजीज कॉज करता है राइट, आपका मैंगो में भी करता है, बनाना में भी करता है, बहुत सारी क्रॉप्स में करता है, लेकिन मैं लीफ ब्लाइट की बात कर रही हूँ। ओके जल्दी, एंथ्रेक्नोज लीफ ब्लाइट यार, सिर्फ लीफ ब्लाइट की बात नहीं कर रही हूँ। जल्दी से बताओ यहाँ पर आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा यहाँ पर।
Ergot disease in pearl millet is caused by sclero Sclerospora या फिर आपका टॉली टॉलिपोस्पोरियम होगा, क्लेवी क्लेविसेप्स फ्यूजेरियम होगा या फिर कोलाटोट्राइकम होगा। गाइस जल्दी से आंसर कीजिए क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। What will be the answer here? Ergot disease in pearl millet. Akash Gujjar कह रहे हैं सेवन का ए आंसर होगा, धीरज कुमार कह रहे हैं सी आंसर होगा। ओके, ऐश्वर्या कह रही है सी आंसर होगा। ओके गाइस जल्दी से आंसर कीजिए क्या आंसर होगा यहाँ पर। बी, शशि कह रहे हैं बी होगा मैम। ओके जी ठीक है। गाइस सारे स्टूडेंट आंसर कीजिए, जितने स्टूडेंट्स देख रहे हैं सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो और आंसर जरूर कर दिया करो यार, कुछ ही स्टूडेंट आंसर करते हैं, गलत बात है ये। ओके, जितने स्टूडेंट ने सेवन का सी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, क्लेविसेप्स फ्यूजीफॉर्मिस। क्लेविसेप्स फ्यूजीफॉर्मिस जो है गाइस ये इरगॉट डिजीज कॉज करता है पर्ल मिलेट में। ओके, पर्ल मिलेट में इरगॉट डिजीज कॉज करता है, राइट। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Browning of cauliflower is due to deficiency of. यहाँ से एक चीज आप लोगों को क्लियर हो गई कि ये ब्राउनिंग ऑफ क्योलीफ्लावर, क्योलीफ्लावर में जो ब्राउनिंग है ये आपकी डेफिशिएंसी की वजह से होती है, लेकिन किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होती है ये बताइए जल्दी से। जिंक होगा, क्लोरीन होगा, मॉलिब्डेनम होगा या फिर बोरोन होगा। गाइस फटाफट से आंसर कीजिए क्या आंसर होगा। ब्राउनिंग ऑफ क्योलीफ्लावर, बहुत ही ज्यादा नॉर्मल क्वेश्चन है ये और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे गाइस, फटाफट से बताइए। शिवांश कह रहे हैं बोरोन आंसर होगा, धीरज कह रहे हैं बोरोन होगा, शशि कह रहे हैं डी होगा, वेरी गुड। भानु कह रहे हैं डी आंसर होगा। आ, ये ट्रिपल आर कौन है यार, अपने नाम तो कम से कम ऐसे रख लिया करो कि हाँ चलो बोलने में अच्छा लगे, इतने अच्छे नाम होते हैं तुम लोग के। मॉलिब्डेनम, ओके। दामिनी कह रही है डी आंसर होगा, धीरज कह रहे हैं बी बोरोन, पिंकी, तनुजा, रचना सब बोरोन कह रहे हैं, शैलजा और तनुजा भी बोरोन कह रही हैं। वेरी गुड गाइस, जित, जितनों का आंसर, जितने स्टूडेंट्स का आंसर बोरोन है उनका आंसर बिल्कुल सही है। जो ब्राउनिंग होती है क्योलीफ्लावर में वो आपकी बोरोन की डेफिशिएंसी की वजह से होती है। ओके गाइस, तो जितने भी न्यूट्रिएंट होते हैं मॉलिब्डेनम की डेफिशिएंसी से भी यहाँ पर कोई डिजीज होती है। अब आप लोग मुझे ये बताओगे कि बोरोन की डेफिशिएंसी की, सॉरी मॉलिब्डेनम की डेफिशिएंसी की वजह से क्योलीफ्लावर में कौन सी डिजीज होती है, ये आप लोग मुझे बताओगे। ओके, और यार कितना स्कोर हुआ ये कल मुझे किसी ने बताया नहीं, मैंने बोला था कि मुझे बताना कितना कितना स्कोर हुआ है, बता दिया करो कितने क्वेश्चन कितने आंसर सही आए, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Dieback of citrus cause by, dieback जो डिजीज होती है सिट्रस में कौन कॉज करता है? कोलेटोट्राइकम करेगा, पिथियम करेगा, राइजोपस निग्रिकेंस करेगा या फिर फाइटोफोथोरा करेगा। गाइस जल्दी से आंसर कीजिए, डाईबैक कौन कॉज करेगा? मूवी से मोटिवेटेड हो होके हो रहते हैं। अच्छा जी, मूवी से मोटिवेटेड होके रहते हैं, अच्छा ओके। गाइस जल्दी से आंसर कीजिए क्या आंसर होगा यहाँ पर। डाईबैक जो है सिट्रस में कौन कॉज करता है? हाँ बिल्कुल सही, दामिनी ने बिल्कुल सही आंसर किया है, विपटेल डिजीज इन क्योलीफ्लावर, बिल्कुल सही, वेरी गुड वेरी गुड।
आ, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर गाइस, बताइए जल्दी से। तनुजा कह रही है ए आंसर होगा। ओके, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन है। ओके, धीरज कह रहे हैं पिथियम आंसर होगा। शैलजा कह रही है ए होगा नाइन का। भानु कह रहे हैं बी आंसर होगा। दामिनी कह रही है बी होगा। धीरज कह रहे हैं बी आंसर होगा। पिंकी बी कह रही हैं। ओके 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 गाइस यहाँ पर आंसर होगा आपका ए। ओके, डाइबैक जो होता है सिट्रस में वो आपका कोलेटोट्राइकम कॉज करता है, ठीक है। डाइबैक कहाँ सुना आप लोगों ने पिथियम कॉज करता है गाइस? पिथियम नहीं करता, कोलेटोट्राइकम करता है। रचना का आंसर बिल्कुल सही है, शिवांश का भी सही है, धीरज का भी सही है। ओके, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Vector of tristeza tristeza disease of citrus is caused by. जो ट्रिस्टेजा डिजीज होती है आपकी, इसका वेक्टर कौन है? ये इस डिजीज का कुछ दिन पहले मैंने शायद कॉजल ऑर्गेनिज्म भी आप लोगों से पूछा था। अब गाइस जल्दी से ये आंसर कीजिए कि इसका वेक्टर कौन होगा, फटाफट से आंसर कीजिए। टॉक्सोप्टेरा होगा या फिर निफोटेक्टिटा होगा, निफोटेक्टिस होगा या फिर बोथ होगा या फिर नन ऑफ these होगा। गाइस जल्दी से आंसर कीजिए, टॉक्सोपटेरा होगा या फिर निफोटेक्टिक्स होगा, क्या आंसर बोथ होगा या फिर नन ऑफ these answer होगा। आ, शिवांश कह रहे हैं बी आंसर होगा। ओके ठीक है। धीरज कुमार कह रहे हैं बी होगा। शैल शैलजा भी बी कह रही है। शशि मौर्य शशि मौर्य कह रहे हैं ए आंसर होगा। ओके, पिंकी सिन्हा बी कह रही है, पवित्रा सी कह रही है, दामिनी बी कह रही है और ट्रिपल आर ए कह रहे हैं। ओके जिन गाइस जिन स्टूडेंट्स का आंसर ए है उनका आंसर बिल्कुल सही है। टॉक्सोपटेरा जो है ये आपका ट्रिस्टेडा जो डिजीज है उसका वेक्टर होता है, ठीक है, उसमें एज अ वेक्टर ये वर्क करता है। गाइस इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, Azukal occur in which species. Azukal जो है ये कौन सी स्पीशीज में अकर करेगा, कौन सी स्पीशीज में होती है, कौन सी क्रॉप में होगा? ब्रिंजल में होगा, टमाटो में होगा या फिर कार्डमम में होगा या शीशम में होगा? ओके नैन्सी आपका आंसर बिल्कुल सही है। मोहित ए होगा आंसर। ओके, टॉक्सोपटेरा आंसर होगा। रचना टॉक्सोपटेरा आंसर होगा। ओके चलो गाइस फटाफट से आंसर कीजिए। अजुकल जो है, है वो कौन सी स्पीशीज में होगा, जल्दी से बताइए। ब्रिंजल में होगा, टमाटो में होगा, क्योलीफ्लावर सॉरी कार्डमम में होगा या फिर आपका सीसेम में होगा। गाइस फटाफट से आंसर करो, क्या आंसर होगा। शशि मौर्य कह रहे हैं इलेवन का ए आंसर होगा। ओके ठीक है। शिवांश कह रहे हैं कार्डमम होगा। ओके गाइस फटाफट से आंसर कीजिए। ट्रिपल आर कह रहे हैं कार्डमम होगा आंसर। ओके जी ठीक है। गाइस फटाफट से आंसर करो, क्या आंसर होगा। ओके ए आंसर, अब अच्छा ऑप्शन चेंज कर दिया। ओके धीरज कुमार कह रहे हैं I don't know. कोई बात नहीं बेटा, मैं बताऊंगी आपको कहाँ किस में होगा, ठीक है, नो इशू। शशि कह रहे हैं ए आंसर होगा कैप्सूल रॉट। अच्छा कैप्सूल रॉट, अरे यार ये पूछ रही हूँ कौन सी स्पीशीज में होगा, ये नहीं पूछ रही हूँ कहाँ पर होगा।
दामिनी कह रही है ए आंसर होगा, शैलजा कह रही है सी होगा, नैन्सी कह रही है सी, सी होगा। गाइस जितने स्टूडेंट का आंसर सी है उनका आंसर बिल्कुल सही है। कार्डमोम में अजुकाल डिजीज जो है ये आपकी जनरली होती है। ओके, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Smut disease affect the crop. Smut disease जो है वो कौन सी क्रॉप को अफेक्ट करती है? फटाफट से बताइए इनमें से कौन सी क्रॉप में स्मट होता है? मेज में होगा या शुगर केन में होगा या फिर वीट में होगा? गाइस फटाफट से आंसर कीजिए, इनमें से कौन सी क्रॉप में स्मट डिजीज होती है? शुगर केन में होगा, मेज में होगा या फिर वीट में होगा? गाइस फटाफट से आंसर कीजिए। Very good morning Amit. Also हाँ हाँ कैप्सूल रॉट है, पर मैं ये पूछ रही हूँ कि कौन सी क्रॉप में है। ओके जल्दी से बताओ गाइस यहाँ पर आंसर क्या होगा, फटाफट से बताइए। स्मट स्मट डिजीज जो है कौन सी क्रॉप को अफेक्ट करेगा? मेज को करेगा, शुगर केन को करेगा, वीट को करेगा या फिर ऑल ऑफ these answer होगा? क्या आंसर होगा गाइस फटाफट से आंसर कीजिए। पिंकी सिन्हा कह रही है ऑल होगा, शैलजा कह रही है सी आंसर होगा, पवित्रा कह रही है ऑल होगा, तनुजा कह रही है ऑल आंसर होगा। ओके गाइस जितने स्टूडेंट्स का आंसर ऑल है उनका आंसर बिल्कुल सही है, ऑल ऑफ these आपका आंसर होगा। स्मट डिजीज जो है गाइस ये मेज में भी होती है, शुगर केन में भी होती है, वीट में भी होती है। So answer will be here all of these. Okay next question का आंसर कीजिए guys. Grassy shot sugar cane cause by. Grassy shot जो है शुगर केन में कौन कॉज करता है? बैक्टीरिया करेगा, माइकोप्लाज्मा करेगा, रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया करेगा या फिर आपका ऑल ऑफ these होगा? क्या आंसर होगा गाइस? हाँ शशि ऑल होगा। ओके ऑल ऑफ these होगा, वेरी गुड। जाट सी नहीं होगा आंसर आपका, ऑल ऑफ these होगा, डी होगा आंसर। ओके कोई बात नहीं, कोई बात नहीं शिवम, कोई बात नहीं, आप दोबारा से जितना भी आपका छूट गया वो आप दोबारा से प्ले करके देख सकते हो। अभी जहां पर चल रहा है वहां से आगे आप क्वेश्चन सॉल्व करो। ओके तनुजा कह रही है बी आंसर होगा, आ, जाट कह रहे हैं माइकोप्लाज्मा। ओके माइकोप्लाज्मा, तनुजा कह रही है बी आंसर होगा। ओके दामिनी, धीरज, राणा, पवित्रा, सारे स्टूडेंट बी आंसर करें। ओके गाइस जितने स्टूडेंट्स का आंसर बी है उनका आंसर बिल्कुल सही है। यहाँ पर आंसर होगा आपका माइकोप्लाज्मा। ओके गाइस माइकोप्लाज्मा, क्योंकि ग्रास ग्रासी शॉर्ट जो है शुगर केन में वो सिर्फ एमएलओज जो आपके माइकोप्लाज्मा जन, जनरली होते हैं ये आपके डिजीज कॉज करते हैं। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए guys. Black arm is cause in which species? Black arm जो है ये आपकी कौन सी स्पीशीज से रिलेटेड होगा? एप्पल होगा, कॉटन होगा, मैंगो होगा या फिर क्योलीफ्लावर होगा? और guys this is this question is very important, ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। अब जल्दी से बताइए कि ब्लैक आर्म जो है ये कौन सी स्पीशीज में होगा? एप्पल में होगा, मैंगो में होगा, कॉटन में होगा या फिर क्योलीफ्लावर में होगा? गाइस फटाफट से आंसर कीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? राणा कह रहे फोर्टीन का सी होगा। ओके नैन्सी कह रही है बी होगा। ओके फाइट हम्म फाइटोप्लाज्मा और माइकोप्लाज्मा, जी बिल्कुल बिल्कुल सेम है।
शशि कह रहे हैं कॉटन होगा, पवित्रा कह रही है सी होगा, आकाश गुज्जर कह रहे हैं मैंगो होगा, धीरज कह रहे हैं सी आंसर होगा, शिवांश कह रहे हैं एप्पल होगा, पवित्रा भी कॉटन कह रही है, रचना कह रही है बी आंसर होगा। Okay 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 okay. Atul Rathore कह रहे हैं बी होगा। ओके गाइस देखो यहाँ पर आंसर होगा आपका सी। ओके कॉटन, कॉटन में ही ब्लैक आर्म जो है ये आपकी कॉटन में होती है। और guys this this disease is very important, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है, एग्जामिनेशन में टू और टू टू थ्री टाइम ये रिपीट हो चुकी है। ओके गाइस तो ये आपको याद रखना है। एप्पल नहीं होगा गाइस, एप्पल नहीं होगा, मैंगो भी नहीं होगा। ओके यहाँ पर आपका आंसर होगा कॉटन। कॉटन में ब्लैक आर्म जो है ये कॉज करती है। ओके गाइस इस क्वेश्चन को ध्यान रखना, this question is very important. Okay next question का आंसर दीजिए। Alternaria leaf blight of mustard is cause by. Mustard में ऑल्टरनेरिया लीफ ब्लाइट जो है कौन कॉज करता है? ऑल्टरनेरिया करेगा, जेंथोमोनास करेगा, राइजोक्टोनिया करेगा या फिर कोलेटोट्राइकम करेगा? ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, आंख बंद करके इसका आंसर दे सकते हो। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, फटाफट से बताइए गाइस आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका। ऑल्टरनेरिया जो है, ऑल्टरनेरिया ब्लाइट जो है ये मस्टर्ड में कौन कॉज करता है? जल्दी से बताइए। ऑल्टरनेरिया करेगा, जेंथोमोनास करेगा, राइजोक्टोनिया करेगा या फिर कोलेटोट्राइकम करेगा? ऑप्शन गलत दे दिए ना, एक ही जैसे ऑप्शन देने चाहिए थे। सारे स्टूडेंट्स ने बहुत जल्दी पकड़ लिया, बहुत तेज हो तुम लोग, है ना। ए आंसर कर रहे हो, हाँ पता है ऑल्टरनेरिया ब्लाइट है तो ऑल्टरनेरिया ही करेगा, मुझे ऑल्टरनेरिया का ही सेम ऑप्शन देना चाहिए था, गलती हो गई। चलो बिल्कुल सही आप लोग का आंसर है ऑल्टरनेरिया ब्रेसिकी। ठीक है, ऑल्टरनेरिया ब्रेसिकी जो है गाइस, जहां पर भी आप ऑल्टरनेरिया डिजीज देखोगे तो आपको अगर ऑल्टरनेरिया ऑप्शन में है, पहले तो इतना इजी ऑप्शन नहीं देता है वो, बट अगर ऑल्टरनेरिया ऑप्शन में है तो डेफिनेटली आप ऑल्टरनेरिया ही आंसर करोगे। ठीक है, यहाँ पे गलती से एक्चुअली मुझसे भी यही हो गया, मैंने ऑल्टरनेरिया की दूसरी स्पीशीज देने के बजाय सारी अलग अलग स्पीशीज दे दी। ओके चलो गाइस ठीक है, आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए अब। White blister disease cause in crop. White blister जो डिजीज है कौन सी क्रॉप में होती है? क्योलीफ्लावर में होगी, ब्रोका ब्रोकलाई में होगी, बोथ होगा या फिर नन ऑफ these answer होगा। Guys this question is also very important, this question is also very important. जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर, जल्दी से बताइए। हाँ जी आकाश बिल्कुल सही कह रहे हो, बोटानिकल नेम से भी पता चलने लग गया। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताइए गाइस यहाँ पर आंसर क्या होगा। वाइट ब्लिस्टर जो है ये आपकी किस में होती है वाइट ब्लिस्टर? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए क्या। जूलॉजिकल नेम नहीं होता है गाइस, देखो जो आ, हाँ बैक्टीरिया का बोटानिकल जूलॉजिकल नेम आप बोल सकते हो, बोटानिकल नेम प्लांट्स का होता है। ठीक है, ओके, शैलजा कह रही है सिक्सटीन का सी आंसर होगा, शशि कह रहे हैं सी होगा, जाट कह रहे हैं बोथ होगा, ऐश्वर्या कह रही है सी होगा, पिंकी सिन्हा बोथ कह रही हैं, रचना कह रही है बोथ आंसर होगा। गाइस जितने स्टूडेंट्स का आंसर बोथ है उनका आंसर बिल्कुल सही है। व्हाइट ब्लिस्टर यार ये क्योलीफ्लावर में भी होती है और ब्रोंकाई में भी होती है, ठीक है, तो दोनों में होती है, ये चीज याद रखना, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो जल्दी से। Mosaic disease infect which crop? Mosaic disease जो है कौन सी क्रॉप को अफेक्ट करेगी, जल्दी से बताइए। कसावा को करेगी, टबैको को करेगी, या फिर बीट रूट को करेगी, या फिर ऑल ऑफ these answer होगा। क्या आंसर होगा गाइस, फटाफट से आंसर करो, यहाँ पर आंसर क्या होगा। मस्टर्ड में भी होती है वैसे तो व्हाइट ब्लिस्टर, अच्छा ओके, जल्दी से बताइए गाइस यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, जल्दी से बताइए। मोज़ैक डिजीज जो है कौन सी क्रॉप को इन्फेक्ट करती है, कसावा को करेगी, टबैको को करेगी, बीटरूट को करेगी, या फिर ऑल ऑफ these यहाँ पर आंसर होगा। गाइस बस जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा, ध्यान से पढ़ना, देखो ध्यान से पढ़ो फिर उसके बाद आंसर करो, आराम से आंसर करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। पवित्रा कह रही हैं ऑल आंसर होगा, ओके। जाट कह रहे हैं टबैको होगा, धीरज कह रहे हैं टबैको होगा, रचना कह रही है ऑल ऑफ these होगा, आकाश गुजर कह रहे हैं टबैको होगा, ओके। टॉसिफ कह रहे हैं बी होगा मैम, ओके अच्छा जी। शशि कह रहे हैं डी होगा, नेहा बी कह रही हैं, तनुजा कह रही हैं टबैको आंसर होगा। गाइस आपका आंसर होगा ऑल ऑफ these, okay. देखो यार ये कसावा में भी होती है, टबैको में भी होती है, बीटरूट में भी होती है, तो मोज़ैक डिजीज जो है वो तीनों क्रॉप्स में होती है, ओके गाइस। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिए। Which one is not specifically plant pathogen? इनमें से कौन सा ऐसा है जो प्लांट पैथोजन नहीं है, जल्दी से बताइए। राइजोक्टोनिया होगा, फिजेरियम होगा, कोलेटोट्राइकम होगा, या फिर क्लोस्ट्रीडियम होगा, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। अच्छा मैम पोटैटो का पता था, बाकी का नहीं पता था, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, अभी मैंने बता दिया ना, अब पता चल गया सबका है, सब में होती है, ठीक है। अब जल्दी से बताओ इसका, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। स्पेसिफिकली प्लांट पैथोजन नहीं है, कौन सा नहीं है, राइजोक्टोनिया नहीं है, फिजेरियम नहीं है, कोलेटोट्राइकम नहीं है, या फिर क्लोस्ट्रीडियम नहीं है। जल्दी से बताओ गाइस यहाँ पर आंसर क्या होगा। और जितने स्टूडेंट्स देख रहे हो यार सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर लिया करो, ओके। टॉसिफ कह रहे हैं एक ए आंसर होगा, ओके ठीक है गाइस, डी आंसर होगा। एक बात बताओ, मैंने क्या पूछा है कि स्पेसिफिकली प्लांट पैथोजन नहीं है, मतलब प्लांट में डिजीज कॉज नहीं करता, तो बताओ राइजोक्टोनिया क्या प्लांट में डिजीज कॉज नहीं करता, प्लांट पैथोजन है। फिजेरियम भी प्लांट पैथोजन है, विल्टिंग कॉज करता है यार। कोलेटोट्राइकम फंगस है, ये तो प्लांट पैथोजन ही कॉज करता है। एक बात बताओ क्लोस्ट्रीडियम कहाँ करता है, ये तो आपका फूड में डिजीज कॉज करता है, राइट। ये जैसे मिल्क हो गया या जितने भी फूड प्रोडक्ट है उनको खराब करता है, तो क्लोस्ट्रीडियम जो होगा गाइज ये आपका प्लांट पैथोजन नहीं होगा, ओके गाइज। तो इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन है, which are the symptom of bacterial disease. Bacterial disease के सिम्टम इनमें से कौन से हैं? गॉल फॉर्मेशन होगा, स्कैब होगा, नेक्रोसिस होगा, या फिर ऑल ऑफ these होगा। फटाफट से आंसर कीजिए। मीनाक्षी मैम भी आ चुकी हैं, मीनाक्षी मैम की क्लास भी अब स्टार्ट होने वाली है। अब जल्दी से आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा। Which are the which are the symptom of बैक्टीरियल डिजीज में से बैक्टीरियल डिजीज का सिम्टम क्या होगा? जी हाँ बिल्कुल फूड पॉइजनिंग, दामिनी बिल्कुल सही बोला, फूड पॉइजनिंग कॉज करता है। गॉल फॉर्मेशन होगा, स्कैब होगा, नेक्रोसिस होगा या फिर ऑल ऑफ दीज आंसर होगा। गाइस जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा इनमें से बैक्टीरियल डिजीज का सिम्टम क्या है? जाट कह रहे हैं डी होगा, अतुल कह रहे हैं डी होगा, ओए लक्की डी होगा, डी। ओके सारे स्टूडेंट डी आंसर करें, बिल्कुल सही। गॉल फॉर्मेशन क्योंकि आपका क्राउन गॉल डिजीज में होता है। स्कैब, बैक्टीरियल स्कैब जो मैंने आप लोग को एक क्वेश्चन पिछले कल या परसों की स्लाइड में रखा भी था, और नेक्रोसिस, ये तीनों आपके बैक्टीरियल डिजीज के सिम्टम होते हैं गाइस। तो सारे आंसर आपके इसमें आपका जो आंसर होगा ऑल ऑफ दीज होगा। Okay guys, at the end आप लोग agriculture adda ऐप को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए गाइस। जितने भी स्टूडेंट्स वीडियो देख रहे हैं, सेशंस को लाइक करते हैं, सारे के सारे स्टूडेंट agriculture adda ऐप को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए गाइस। और जैसे कि आप लोग को पता है इफ्को का नोटिफिकेशन आ चुका है, एग्जामिनेशन की डेट भी आपकी ज्यादा दूर नहीं रहने वाली है, हार्डली वन मंथ और वन एंड हाफ मंथ में आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा। तो ट्वेल्थ अप्रैल से आपका इफ्को का बैच स्टार्ट हो रहा है गाइस। तो आप Y double four seven code use करके इफ्को का बैच परचेस कर सकते हो। आपको यहाँ पर डिस्काउंट में अगर आप ये कोड यूज करोगे वाई डबल फोर सेवन, तो ये कोड यूज करके आपको डिस्काउंट मिल जाएगा इफ्को वाले, इफ्को वाले जो आपका पैक है इसमें। इसके अलावा आप एग्रीकल्चर का महापैक भी ले सकते हो। एग्रीकल्चर का महापैक जो है आपका नाइन थाउजेंड का है, बट अगर आप इसमें Y double four seven code use करते हो गाइस तो ये आपको एट थाउजेंड का मिल जाएगा। और इस पैक में आप लोग को जितनी भी टेस्ट सीरीज है, देखो जो इफ्को वाला है वो सिर्फ इफ्को के लिए है, लेकिन एग्रीकल्चर का जो महापैक है गाइस इसकी वन ईयर की वैलिडिटी है। और ये जो आपका पैक है ये आपके सारे एग्जामिनेशन के लिए, चाहे आप एफओ का एग्जाम दो, चाहे आप कोई स्टेट डबल एओ का एग्जाम दो, ओपीएससी का एग्जाम दो, चाहे आप लोग कोई भी आपका एमएससी का एंट्रेंस है, किसी का भी एग्जामिनेशन अगर आप देते हो गाइस, तो एग्रीकल्चर का जो महापैक है ये आपके सारे एग्जाम के लिए है, राइट। इसमें आपको सारे e courses, video recorded classes, video courses वगैरह सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे और हर एक एग्जामिनेशन के लिए मिलेंगे। ओके गाइस, तो आप इसको परचेस कर सकते हो। ये आपका आज का सेशन था गाइस। ओके, तो बाकी मैं आप लोगों को चार से साढ़े चार वाली इफ्को वाली क्लास में मिलूंगी। तब तक के लिए bye bye. And Meenakshi ma'am wait करिए गाइस, तो मीनाक्षी मैम की क्लास भी जरूर अटेंड करिएगा। मीनाक्षी मैम भी काफी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोग के लिए लेके आई हैं। ओके, तो तब तक के लिए बाय बाय।